Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सब सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे। तो ये जो है ना ट्यूसडे मॉर्निंग का वीडियो है और आशीष और वर्षा दोनों जा चुके हैं स्कूल और हस्बैंड भी गए हुए हैं ऑफिस। बस ब्रह्मा और मैं दोनों घर पे हैं because Brahma की भी हेल्थ जो है ना पिछले वन वीक से ठीक नहीं चल रही है, तो उसे जो है ना स्कूल में नहीं भेज रही हूँ। I hope कि कल या परसों से वो स्कूल जाएगा। उसे रिकवरी हो रही है, काफ़ी बेटर है पहले से। तो बस मैंने अपने लिए जो है ना मसाले वाली चाय बनाई थी because मुझे जो है ना कोल्ड का फीवर सब कुछ अच्छे से हो रखा रखा है। तो ऐसे में ना मसालेदार चाय अदरक तुलसी काली मिर्च वगैरह डाल के हम बनाते हैं ना, बहुत ही अच्छी लगती है। तो बस मम्मा बेटा जो है ना कुछ ऐसे वीडियोस देख के और थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर रहे थे। और देखिए दोनों को बारी बारी से जो है ना हमें खांसी हो रही है। और देखिए आपको ना साइड में दिख रहा होगा एक कपड़ों का टब और एक ब्लू वाले स्टूल पे भी जो है ना आयरन किए हुए कपड़े। तो you know अगर आप दो दिन भी बिस्तर, दो दिन क्या एक दिन भी आप बिस्तर पे पड़ जाओ ना, घर की हालत इतनी बेहाल हो जाती है ना कि आपको उठ के जो है ना लिटरली डबल काम करने पड़ते हैं। जो रेगुलर रूटीन के काम होते हैं ना उनसे डबल काम आपको करना पड़ता है because काफ़ी सारे काम जो होते हैं ना आपके पेंडिंग पड़े हुए रहते हैं और आपका मुंह ताकते रहते हैं कि कब आप उठो और उन कामों को निपटाओ। और उसमें से एक काम तो आपका ये लॉन्ड्री का होता है और कपड़ों का डिपार्टमेंट होता है। तो हस्बैंड एनी how बच्चों को जो है ना एक टाइम खिचड़ी बना दी, एक टाइम पोहे बना दिए, एक टाइम मैगी बना दी, वो सब मैनेज कर ले रहे थे दो दिन से। पर ये सारी चीज़ें तो मुझे ही उठ के करनी होती है। तो बस मैंने जो ना अपना बेड एंड ऑल थोड़ा सेट कर दिया और ये सारे जो कपड़े थे ना ये भी सेट कर दिए। और मेरी मेड जो है ना वो भी अगेन से फोर डेज़ के लिए जो है ना अपने गांव गई हुई है। तो मेरी फ्रेंड की मेड को मैंने बोला है टेम्परेरी बेसिस पे वो आके सारे काम कर रही है। तो बस चल रही है रूटीन। और बस इसके बाद जो है ना चलते हैं किचन में। और टाइम ऑलमोस्ट यहाँ पे जो है ना अराउंड वन ओ क्लॉक हो चुका था। तो मैं जो है ना हमारे लिए ब्रह्मा और मेरे लिए कुछ खाने की व्यवस्था कर लूँ because husband और आशीष और वर्षा को तो जो है ना मैंने मॉर्निंग में गोभी आलू की सब्ज़ी और सिंपल सी रोटियां बना के दी थी बॉक्स में ब्रेकफास्ट के लिए। बट अभी हमें जो है ना वो सब नहीं खाना है, तो मैं सोच रही हूँ कि सिंपल सी खिचड़ी बना लेती हूँ ब्रह्मा के लिए और अपने लिए। तो और आज ना मैंने अभी तक दूध भी बॉईल करने के लिए नहीं रखा है because जो मेरी वो टेम्परेरी वाली जो मेड है ना वो लेट से आती है, वो बारह बजे आती है because वो बाकी के जितने घर रहते हैं उसके रेगुलर के वो सारे काम निपटाने के बाद ही मेरे घर पे आती है। तो इसलिए जो है ना दूध का भगोना वगैरह सब मांजने में था और मेरे में इतनी हिम्मत थी नहीं कि मैं उसे मांज के और दूध उबालने के लिए रखूँ। तो मैंने दूध के पैकेट ऐसे ही छोड़ रखे थे।
तो दूध बॉईल करने के लिए रख दिया और यहाँ पे जो है ना थोड़ी सी खिचड़ी चढ़ा रही हूँ, बट जितनी खिचड़ी चढ़ाई ना उसका हमने जो है ना एक ट्वेंटी परसेंट भी कंज्यूम नहीं किया, because जब ऐसी तबीयत ख़राब होती है ना तो समहाउ आपकी भूख भी जो है ना थोड़ी सी इफ़ेक्ट हो जाती है, खाने पीने को जो है ना दिल नहीं करता। बट यानी मेडिसिन वगैरह खानी तो थोड़ा थोड़ा तो खाना पड़ता ही है। तो बस खिचड़ी मैंने चढ़ा दी और खिचड़ी चढ़ाने के बाद जो है ना ब्रह्मानंद जो कि क्रिकेट खेल रहा है हॉल में अकेले, तो चलिए देखिए जनाब क्या करके बैठा है अकेले हॉल में। क्या आवाज़ आई टूटने की? क्या तोड़ा? हाँ बताओ मुझे, आवाज़ आई टूटने की। ब्रह्मा ब्रह्मा क्या तोड़ा बताओ आपने? हम्म ये भगवान, कांच के टुकड़े, घड़ी तोड़ दी है लड़के ने, पूरी घड़ी का हाल खराब कर दिया। यार ब्रह्मा, आप लोग जब से बैट बॉल घर पे कर रहे हो ना, और पापा को बोलना अब पापी नई घड़ी लेके दो। हम्म क्या खा रहे हो?
दूध पाउडर।
दूध पाउडर खाना नहीं खाना, दूध पाउडर खाते रहो बैठ के। एक पूरा काम बढ़ा दिया मेरा आपने, पहले ही एक तो बाई नहीं आ रही है, पूरे कांच के टुकड़े टुकड़े। अब यहाँ मैं चुपचाप बैठूं, मैं जब तक ये साफ करूं।
अंदर से भी पूरा निकाल रहे हो।
कांच के टुकड़े अंदर अंदर पूरे, ये देखो, ये इसकी बॉडी भी अलग हो गई है। आपने इतनी जोर के मारा।
इस, इसकी बॉडी पहले से ही थी भैया, एक बार देखा था।
अच्छा
हाँ देखा तो उतनी जोर से अगर मारते तो तो, तो थोड़े थोड़े से हार्ड वो।
देखो कितने कांच के टुकड़े कैसे हो गए। अच्छी खासी घड़ी को आपने खराब कर दिया पूरा।
पूरा कान निकालना पड़ेगा, पूरा कान निकालना पड़ेगा। तो अभी भी अकेले है ना ये, बस अकेले भी अच्छी लग रही है,
बिना कांच के अच्छी लग रही है।
बिना कान के भी अच्छी लग रही है।
हम्म यूज करें फिर बिना कांच के।
हाँ
हाँ अब आप तोड़े हो तो आप तो बोलोगे ही ना अच्छी लग रही है।
लगी तो नहीं है सच।
अच्छा मैं काम करती हूँ, इसको पोंछ के वापस टांग देती हूँ।
वर्ल्ड पूरा खुला खुला
हम्म
पूरा पूरा खुला खुला वर्ल्ड। एक ये वर्ल्ड देखा,
छोड़ो छोड़ो। हाँ तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारे ब्रह्मानंद का कमाल आज का। ब्रह्मानंद कम here, क्या कमाल किया आपने बताओ आज?
क्लॉक तो रही,
क्लास चेरी। अब बंद करो आपका बैट बॉल ही तो मारूंगी मैं।
ये बैट नहीं है।
हाँ तो बॉल तो है वो। फिलहाल ये घड़ी जो है ना ऐसे ही बिना कांच के हम टांगेंगे दीवार पे। जब से ब्रह्मा को ना क्रिकेट का भूत सवार हुआ है ना, तो आए दिन कुछ न कुछ ये हॉल में करता रहता है, कभी कुछ तोड़ता है कभी कुछ। मैं उसे कितना भी मना करूँ वो मानता नहीं है। और फिर उसकी तबीयत इतनी अच्छी है नहीं कि मैं उसे बोलूँ कि जा तू नीचे ग्राउंड में जाके खेल। और ये गोभी आलू की सब्जी मैंने जो ब्रेकफास्ट में बनाई थी ना, थोड़ी सी वो रखी हुई थी, तो बस खिचड़ी और ये सब्जी जो है ना मैं भोग लगा रही हूँ। और अब हम जो है ना माँ बेटे मिलके बैठ के खाएंगे। और उसके बाद जो है ना ट्राई करूँगी कि ब्रह्मा को सुला दूँ। वैसे वो दोपहर को सोता नहीं है, बट अभी जैसे तबीयत ठीक नहीं है तो प्रॉपर अगर बच्चे रेस्ट लेते हैं ना तो उससे भी जो है ना उनकी हेल्थ अच्छे से जल्दी रिकवरी जो है ना करती है। तो बस एनी how उसे जो है ना मैंने थोड़ी सी खिचड़ी खिला दी मोबाइल का सहारा लेके, because ऐसे वो खा नहीं रहा है, तो थोड़ा सा फ़ोन देख देख के जो है ना वो कुछ खा लेता है। और हम दोनों माँ बेटे जो है ना बहुत ही बैडली कफ हो रखा है हमें, तो एनी how manage कर रहे हैं। और बस बच्चे को खिला के और इसे जो है ना मैं अब थोड़ी देर सुलाने की कोशिश करती हूँ। Let's see सोता है कि नहीं।
तो यहाँ पे ब्रह्मा का और मेरा जो है ना दोनों का lunch हो चुका है। lunch खा के अब हम चलते हैं रूम में और ट्राई करते हैं सोने की। ब्रह्मा थोड़े से नखरे मार रहा था, बट बाद में जो है ना अच्छे से उसने नींद ली। तो बस इसे खिला के जो है ना मुझे इसे दवाई देनी थी और मुझे खुद भी जो है ना एक आध मेडिसिन लेनी थी। तो बस हमने जो है ना अपनी अपनी दवाइयाँ खाई और अब जो है ना थोड़ी देर सुलाने की कोशिश करती हूँ मैं। इस समय तक जो है ना time two twenty two thirty कुछ हुआ था। तो बस ब्रह्मा को जो है ना मैंने एनी how थोड़ा कन्विंस करके सुला दिया। तो बस एक छोटी सी स्टोरी बताई मैंने और नखरे मारते मारते जो है ना खराटे मारने लग गया ब्रह्मा और इसे जो है ना अच्छी खासी नींद आ गई। और थोड़ी देर में जो है ना वर्षा और आशीष का भी आने का टाइम हो चुका है। तो मैंने जो है ना रूम तो बाहर से बंद कर दिया सो that Brahma को डिस्टर्ब ना हो, वो अच्छे से सोए। अराउंड टू ट्वेंटी वो सोया और फाइव थर्टी थर्टी फाइव के आसपास उसकी जो है ना नींद खुली। मैंने उसे बिल्कुल उठाया नहीं, ट्यूशन भी था उसका, बट मैंने सोचा कि जाने दो ट्यूशन, उसे रेस्ट करे, थोड़ा अच्छा लगेगा। थोड़ा टाइम मैंने वर्षा रानी के साथ स्पेंड किया और ये डोसे का बैटर मैंने बनाया था थ्री डेज बैक जो कि फ्रिज में रखा हुआ था। तो बस अभी जो है ना आशीष को और वर्षा को मैं डोसे बना के दे रही हूँ। तो वर्षा रानी तो सिंपल सा डोसा खाती है, उत्तप्पा खाती है मोटा वाला जो हम बनाते हैं ना वो। आशीष को जो है ना चीज़, मायो, शेजवान सब कुछ डाल के वो वाला डोसा चाहिए होता है। तो मैंने वर्षा रानी को तो सिंपल वाला डोसा दे दिया और मैंने ना पीनट पुदीना चटनी भी बनाई थी। इसकी रेसिपी वैसे मैंने पहले भी चैनल पे शेयर की हुई है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये पुदीने और मूंगफली वाली चटनी आप बोलोगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगी, आप देखिएगा ज़रूर, बहुत ही टेस्टी चटनी बन के तैयार होती है। तो मैंने वर्षा को दे दिए ये दो डोसे थिक वाले खाने के लिए, प्लेन उत्तपा, और चाय चढ़ा दी मैंने side by side, because cold cough में चाय बहुत साथ देती है। थोड़ा सा ना पी लो ना चाय, एक अलग ही लेवल का रिलीफ मिलता है। और आशीष के लिए मैं बना रही हूँ शेजवान, <laughs> मायो, सब चीज़ें। उसको ना लगता है कि मम्मा ये भी डालो वो भी डालो, उसको लगता है पता नहीं डोसा है या क्या, वो पिज़्ज़ा समझता है कि क्या, बट नॉर्मल प्लेन डोसा वो नहीं खाता है। तो एक साइड पे ना मैंने शेजवान लगा के उसे स्प्रेड कर दिया हाफ पोर्शन पे, और हाफ पोर्शन पे मैंने जो है ना वेज मायो डाल के स्प्रेड कर दी। आधा मैंने जो है ना बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया उस पर, और एक स्लाइस जो है ना मेरे एक स्लाइस चीज़ की डाल दी छोटे छोटे टुकड़े करके, और बस घी लगा के उसे ये जो है ना डोसा बना के दे दिया। और मैं इसमें जो है ना इसकी वो चिली फ्लेक्स और वो सब डालना भूल गई थी, तो उसने फिर ऊपर से डाल के अलग से खाया। तो बस ये था आशीष का स्पेशल वाला डोसा, और मेरी जो है ना साइड बाय साइड चाय भी बनके तैयार हो गई है। आशीष को ना शेजवान चटनी जो होती है ना बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। हर चीज़ में शेजवान चटनी का जो है ना उसे एक टच चाहिए रहता है। पराठों में, सैंडविच में, डोसे में, इडली में, सब पे बोलता है मम्मा थोड़ी सी शेजवान डालो। तो बस यहाँ पे जो है ना आशीष के लिए मैंने डोसा बना दिया, मेरी चाय भी बन गई और लेते हैं चाय का आनंद, गर्मा गर्म अदरक वाली चाय। तो आशीष और वर्षा दोनों जो है ना अपना अपना डोसा खा के ट्यूशन जा चुके हैं। ब्रह्मा अभी तक सोया है। और इसके बाद जो है ना मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी सी palakalu की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि मैंने लास्ट बुधवार को बनाई थी बच्चों के बर्थडे के एक दिन पहले, बट आपके साथ शेयर नहीं कर पाई थी because उसके बाद मैंने व्लॉग बनाया ही नहीं था। तो यहाँ पे मैंने जो ना कढ़ाई में तेल लिया, जैसे ही तेल तेज़ गर्म हुआ तो मैंने इसमें जो ना एक चम्मच जीरा, छः आठ कली लहसुन की डाली छोटे छोटे टुकड़ों में करके, और एक हरी मिर्च, सॉरी लाल मिर्च, इसे जो ना हल्का सा हमने ना सौटे कर लिया, हल्की गुलाबी हो गई ना जैसे लहसुन। उसके बाद मैंने दो बारीक कटे प्याज इसमें डाले और प्याज को भी जो है ना हम अच्छा सुनहरा होते तक इसमें भून लेंगे। और जैसे ही पर, प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज होने लगेगा ना, हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। तो दो बड़ी साइज़ के आलू लिए थे मैंने, जिन्हें थोड़े बड़ी साइज़ में ही कट किया है, और इन आलूओं को जो है ना प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे तब तक जब तक जो है ना हल्की सुनहरी सी कोटिंग नहीं आ जाती, प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक। तो इसे जो है ना फुल फ्लेम पे ही मैंने लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लिया। और अब मैंने इसमें डाला आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, और उसके बाद मैंने इसमें डाला दो छोटे चम्मच धनिया का पाउडर। गैस का फ्लेम मैंने इस स्टेज पे स्लो पे ही रखा है। एक चम्मच मैंने इसमें डाला भुना हुआ जीरा का पाउडर, एक चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली, चिली फ्लेक्स, आप चाहे तो नॉर्मल लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाली कलर के लिए, जस्ट अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो और उसके बाद जो है ना मैंने डाल दिया इसमें नमक स्वाद अनुसार, और बस इसे जो है ना हम स्लो फ्लेम पे ही अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। और एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी डाली है। कसूरी मेथी का बहुत ही जो है ना ज़बरदस्त सा स्वाद आता है इस सब्जी में। और गैस का फ्लेम मेक श्योर कि स्लो पे ही हो, अदरवाइज मसाले जो है ना जल सकते हैं। तो स्लो फ्लेम पे इन्हें ना आप अच्छे से भून लीजिए। एंड then उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार टमाटर, जो कि मैंने बारीक कट करके रखे थे। और टमाटर डालने के बाद इसे जो है ना आप चला लीजिए अच्छे से।
और ऑलमोस्ट सारे मसाले हम डाल चुके हैं, तो और कुछ भी नहीं डालना है। बस टमाटरों को अच्छे से मिक्स करके आप स्लो फ्लेम पे जो है ना इसे ढक के पाँच सात मिनट थोड़ा कुक होने दीजिए, तब तक जब तक जो है ना आलू अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं तो अच्छे खासे जो है ना आलू भून चुके हैं, थोड़े सॉफ्ट भी हो चुके हैं, हल्के कच्चे हैं, पूरे हंड्रेड परसेंट कुक नहीं हुए हैं। अभी हम इसमें palak डालेंगे और palak के साथ ही हम जो है ना आलूओं को अगेन से कुक करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है ना दो सौ पचास ग्राम palak ली है, जिसे अच्छे से धो के बारीक बारीक काट के रखा है। palak को मैंने इसके ऊपर से जो है ना इस तरीके से लेयर सी बिछा दी और इसे जो है ना ढक के मीडियम टू लो फ्लेम पे हम कुक करेंगे। फिलहाल मैं इसे मिक्स नहीं कर रही हूँ। जैसे ही palak थोड़ी कुक हो जाएगी ना तो क्वांटिटी में श्रिंक होके जो है ना कढ़ाई अभी देखिए पूरी फुल भरी हुई है ना, थोड़ी देर बाद ये जो है ना नीचे बैठ जाएगी। तो पाँच सात मिनट के बाद जो है ना हम चेक करते हैं इसे, तो देखिए palak जो है नीचे बैठ चुकी है क्योंकि ये जो है कुक हो चुकी है। तो इसे आप कर लीजिए अच्छे से मिक्स, और मिक्स करने के बाद जो है ना थोड़ा सा हम इसे भूनेंगे और उसके बाद जो है ना चेक करेंगे। तो अभी देखिए जो टमाटर, आलू, प्याज सब अलग अलग है, थोड़े से जो है ना प्रॉपर जो है ना कुक नहीं हुए हैं। तो इसे जो है ना अच्छे से मिक्स करके हम जो है ना इसे ढक के अगेन से पका लेंगे पाँच सात मिनट। और गैस का फ्लेम जो है ना मैंने इस स्टेज में स्लो पे ही रखा है। तो थोड़ी देर के बाद जब हम चेक करते हैं तो सब्जी का कलर और टेक्सचर आप देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगा। और आलूओं को जो है ना हम चेक कर लेते हैं कि आलू भी जो है ना प्रॉपर गले है कि नहीं। और इस स्टेज तक आलू जो है ना ऑलमोस्ट अच्छे खासे सॉफ्ट हो चुके थे हैं, पर पानी पानी जो है ना सब्जी में अभी भी थोड़ा सा है। तो अभी भी हम इसे जो है ना थोड़ी देर और कुक करेंगे ताकि ये सब्जी थोड़ी सी सूखे टेक्सचर में बने। तो एक आलू मैंने लेके इस तरीके से फॉर्क से चेक किया तो अच्छा खासा आलू तो सॉफ्ट हो चुका है, पर थोड़ा सा अभी इसे अब हम जो है ना और थोड़ा सा भून लेंगे। स्लो फ्लेम पे फिर से मैं इसे ढक के थोड़ा पका रही हूँ। और लगभग पाँच मिनट के बाद हमने चेक किया तो देखिए आलू palak की सब्जी जो है ना परफेक्टली कुक होके तैयार हो चुकी है। इसका कलर और टेक्सचर आप देखिए। जब सब्जी जो है अच्छे से कुक हो जाती है ना तो आपस में जो है ना सारे मसाले, palak, आलू, टमाटर सारे जो है ना रस बस जाते हैं, सारे अलग अलग से नहीं दिखते। तो परफेक्टली जो है ना हमारी सब्जी जो है ना कुक होके तैयार हो चुकी है। तो बस सर्व कर लेते हैं हमारी palak आलू की सब्जी। तो फ्रेंड्स बस ये था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग। I hope आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फिर जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye, take care.